अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां के किताब से दो चैप्टर, एक है चैप्टर नंबर 25 और दूसरा है चैप्टर नंबर 26। और दोनों चैप्टर जो है वो क़ता तारीख़ है। क़ता तारीख़ किसे कहते हैं मैं ठीक इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, तो अगर आप लोग को जानना है तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा बता दे रही हूँ। देखिए, क़ता तारीख़ में ना तारीख़ी वाक़यात को बयान किया जाता है। मतलब तारीख़ी वाक़यात मतलब समझते हैं वैसा वाक़या, वैसी घटना जो बहुत पहले रियल में घटित हो चुकी हो, मतलब रियल की घटना हो, वो घटना, वो इंसिडेंट होते हुए आप अपनी आंखों से देखे हो, ठीक। तो उस घटना को याद करके शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर बता देना कि वो घटना, वो इंसिडेंट कैसे हुई थी, वो घटना कैसे घटित हुई थी, तो उस लिखे हुए को बोला जाता है क़ता तारीख़। तो ये दोनों चैप्टर भी क्या है, क़ता तारीख़ है। और जो पहला क़ता तारीख़ है यानी कि चैप्टर नंबर 25 में जो आप लोगों को क़ता तारीख़ पढ़ना है वो जनाब अशरफ़ कादरी के ऊपर लिखा गया है। मतलब जब जनाब अशरफ़ कादरी की मौत हो गई थी उस वक्त की घटना के बारे में बताया गया है। इस चैप्टर के जो राइटर है Wahid nazir, अशरफ़ कादरी की जब मौत हुई थी उस वक्त ये मौजूद थे, ठीक, और ये देखे थे किस तरह अशरफ़ कादरी की मौत हुई और मौत होने के बाद क्या क्या हुआ, ये सारा चीज़ जो है ना Wahid nazir अपनी आंखों से देखे थे। अब उसको याद कर कर शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर वो बता दिए, तो उसी को क्या बोले जाने लगा, क़ता तारीख़। तो पहला जो क़ता तारीख़ पढ़ना है वो जनाब अशरफ़ कादरी के ऊपर लिखा गया है। और जो दूसरा क़ता तारीख़ यानी कि चैप्टर नंबर 26 में जो आप लोग को पढ़ना है वो मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के ऊपर लिखा गया है। लेकिन इनकी मौत नहीं हुई थी, ये अमीर शरीयत बने थे, तो उस वक्त Wahid nazir जो है ना मौजूद थे और वो देखे थे उस वक्त का मोमेंट। तो उस वक्त के मोमेंट को देखकर जो है ना ये शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर बता दिए कि किस तरह मौलाना निज़ामुद्दीन जो है वो अमीर शरीयत बने वगैरह वगैरह, ठीक। तो पहला जो क़ता तारीख़ है वो आप लोगों को जनाब अशरफ़ कादरी के बारे में पढ़ना है और दूसरा क़ता तारीख़ मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के बारे में पढ़ना है, ठीक। और बहुत ही दोनों चैप्टर जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत कुछ आप लोगों को इसमें सीखने को मिलेगा, नॉलेज इसमें बहुत ज़्यादा है और इमोशन से भरा हुआ है ये चैप्टर, ठीक। तो ये आप लोगों को जानना ज़रूरी है, तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक। तो मैं आप लोगों को दोनों चैप्टर की शुरुआत करने से पहले Wahid nazir के बारे में बता दूं, क्योंकि इनके बारे में कुछ ही डिटेल्स दिया गया है। देखिए, Wahid nazir का असल नाम जो है वो है अब्दुल वाहिद और इनकी पैदाइश हुई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को झारखंड के गिरिडीह ज़िला में, ठीक। 12 अप्रैल 1968 को झारखंड के गिरिडीह ज़िला में, याद रखिए गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट, ठीक, जो कि झारखंड में है। आगे बढ़िए, इनकी कुछ किताबों का नाम याद रखिएगा, रौनक और कलाम रौनक, जहान नादीदा, जो कि ये दोनों जो किताब है वो 2007 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, शाये हुआ था, ठीक। तो ये हो गया Wahid nazir के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। इससे ज़्यादा आप लोगों के बुक में दिया भी नहीं है और जितना ही कम दिया रहेगा उतना ही आप ही लोगों के लिए अच्छा है, आप लोगों को ज़्यादा याद नहीं करना पड़ेगा, है ना। तो अब चलिए मैं आप लोगों को ये जो दोनों क़ता तारीख़ है एक एक करके दोनों क़ता तारीख़ को पढ़कर उसका मैं तशरीह कर देती हूँ, ठीक। तो देखिए, पहली क़ता तारीख़ में लिखे हैं Wahid nazir, शुरुआत में लिखे हैं कि सबत है मखलूक पे मेहर इलैहि तुरजऊन, मौत की बुनियाद पर है ज़िंदगी की छत बनी। देखिए इसका मतलब आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना, बहुत बड़ी बात कही गई है। बोला जा रहा है कि इस दुनिया पर जितने भी मखलूक हैं, यानी कि जितने भी जीव जंतु हैं जिनमें जान पाई जाती हो, इस दुनिया पर जितने भी जानदार हैं जिसको खुदा ने ज़िंदगी अता फरमाई है, उस ज़िंदगी पर खुदा ने मौत की मोहर लगा कर भी भेजा है। अगर तुम इस दुनिया पर आए हो तो दोबारा लौट कर तुम्हें वापस जाना होगा, जहाँ से आए हो तुम वापस लौट जाओगे। ठीक है, इलैहि तुरजऊन का मतलब होता है तुम्हें दोबारा वापस लौटना होगा, खुदा ने भेजा है तो वापस तुम्हें वहाँ पर लौटना होगा। ठीक, वो आयत सुना है ना आप, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी कि हम सभी अल्लाह के हैं, खुदा ने हम सबको बनाया है और खुदा ने जब हम लोगों को बनाकर अपनी तरफ से भेजा है इस दुनिया पर, तो हमें वापस लौटकर खुदा के पास ही चले जाना होगा, खुदा के तरफ ही चले जाना होगा। आप वो भी आयत सुने होंगे, कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, यानी कि हर जानदार को, हर जीव जंतु जिनमें जान पाई जाती हो, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। आप ज़िंदगी में बहुत मज़ा चखे होंगे, तरह तरह के पकवान का, मतलब चटनी का मज़ा चखे होंगे, टेस्ट लिए होंगे, तरह तरह के पकवान का आप टेस्ट लिए होंगे, उसका मज़ा चखे होंगे, चखते होंगे ना। तो उसी तरह आप लोगों के, आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में भी मौत का मज़ा चखना है। ठीक है, एक ना एक दिन आप लोगों को मौत आएगी और एक ना एक दिन आप मौत का भी मज़ा चखेंगे ज़रूर। ठीक है, तो वही बात बोला जा रहा है कि अगर तुम इस दुनिया पर आए हो, जितने भी इंसान इस दुनिया पर आए हैं तो उन्हें वापस लौट जाना है। ठीक है, और मौत की बुनियाद पर है ज़िंदगी की छत बनी, यानी कि हम लोगों की जो ज़िंदगी की छत बनी है वो मौत की बुनियाद पर बनी है। खुदा ने जब हम लोगों को ज़िंदगी अता फरमाई, खुदा ने पहली बार जब हम लोगों को इस दुनिया पर भेजा तो उसी वक्त हमारी मौत भी तय हो गई थी कि हमारी मौत कब होगी, कैसे होगी और कहाँ होगी। तो मौत की बुनियाद पर हम लोग की ये ज़िंदगी की छत बनी है। ठीक, ये जो ज़िंदगी हम लोग जी रहे हैं, ये मौत एक ना एक दिन आप लोग को मर जाना है, आप लोगों की मौत तय है, तभी आप ये इस ज़िंदगी को जी रहे हैं। ठीक, अब देखिए आगे लिखा गया है कि साइए जमहूर अशरफ शायर व कानून दा क्या मुअम्मर ज़ात थी जो कब्र की ज़ीनत बनी। यहाँ पर जो है ना Wahid nazir जनाब अशरफ़ कादरी को बोल रहे हैं। अशरफ़ कादरी की मौत हो गई रहती है ना, तो अशरफ़ कादरी की तारीफ़ करते हुए Wahid nazir कह रहे हैं कि जनाब अशरफ़ कादरी जो हमेशा लोगों की जज्बातों को समझा करते थे, हमेशा लोगों के लिए आवाज़ उठाया करते थे, वो एक शायर भी थे और कानूनदा भी थे, यानी कि कानून की भी नॉलेज थी उनके पास, वो एक वकील भी थे, है ना। और उनकी ज़ात पुरानी हो चुकी थी, लेकिन फिर भी अंत में अशरफ़ कादरी को कब्र में जाना ही पड़ा, आखिर उनकी भी मौत हो ही गई। तो जिस तरह इस दुनिया में जितने भी जानदार हैं वो इस दुनिया पर आए हैं, उनको ज़िंदगी मिली है, तो उनको एक ना एक दिन वापस लौट ही जाना है। उसी तरह जो है ना अशरफ़ कादरी भी इस दुनिया पर आए थे और एक ना एक दिन उन्हें जाना ही पड़ा, आखिर आखिर उनकी भी मौत हो ही गई। मौत से किसको मुफिर हो, ताजौर हो या गदा, जब शह लौलाक की भी ज़ाहिरन तुरबत बनी। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि मौत से किसी को भी छुटकारा नहीं है, हर इंसान को मौत आनी ही आनी है, हर इंसान की मौत फिक्स है, तय है, चाहे वो इंसान जो है एक गरीब या फिर फ़कीर क्यों ना हो, चाहे वो एक बादशाह या फिर शहंशाह क्यों ना हो, हर इंसान की मौत तय है। और जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मौत हो सकती है तो हम इंसान कौन सी खेत की मूली है, हमारी भी मौत तय है। हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की भी मौत हुई, उनकी भी कब्र बनाई गई, तो हम इंसान कौन सी खेत की मूली है, हमें भी इस दुनिया से लौट कर वापस जाना ही होगा, हमारे भी मौत फिक्स है। ठीक है, कहीं अशरफ कादरी हमसाया कादिर बने, गौस की निस्बत वहाँ भी बास रहमत बनी। यहाँ पर बोला जा रहा है, Wahid nazir बोल रहे हैं कि कहिए अशरफ कादरी, अशरफ कादरी जो हैं वो हमेशा लोगों की भलाई किया करते थे और लोग जो है अशरफ कादरी की साया में रहा करते थे। ठीक है, और अशरफ कादरी की जो है ना निस्बत गौस पाक से थी, यानी कि गौस पाक से रिलेट थे, ये संबंधित थे। और चौदह सौ उन्नीस हिजरी में ये गौस पाक से रिलेट हुए थे, संबंधित हुए थे अशरफ कादरी। ठीक है, और यही वजह था कि ये रहमत बनकर बरसे, हमेशा लोगों की अशरफ कादरी जो है मदद किया करते थे, लोगों की भलाई किया करते थे और इसीलिए गौस पाक से क्या थे, संबंधित थे। ठीक है, करी अफकार में मुलहिम लगाता है सदा, कह सकूनत गाहे अशरफ कादरी जन्नत बनी। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस गांव में एक इंसान है, वो इंसान ऐलान करता है कि जनाब अशरफ कादरी का जो आराम का जगह है अब वो जन्नत बन चुका है, यानी कि जनाब अशरफ कादरी की मौत हो चुकी है। और कब हुई थी, देखिए लिखा भी गया है उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में। ठीक है, जनाब अशरफ कादरी की मौत हुई थी। ठीक है, तो बोला वही मतलब बोला जा रहा है कि इस गांव में एक इंसान है जो कि ऐलान करता है कि जनाब अशरफ कादरी की जो आराम का जगह है अब वो जन्नत बन चुका है, जन्नत में चले गए हैं, यानी कि उनकी मौत हो चुकी है। ठीक है, अब चलिए मैं आप लोगों को दूसरी क़ता तारीख़ जो है इसका तशरीह कर देती हूँ। देखिए शुरुआत में लिखे हैं Wahid nazir कि किसने दस्तार अमीरी सर पर बांधी है नज़ीर, आज जब के मुल्क में हालात यूँ संगीन है। यहाँ पर बोल रहे हैं Wahid nazir कि आज जो हमारा मुल्क है, भारत देश है, उसका हालात बहुत ज़्यादा संगीन है, यानी कि सीरियस है। बात की जा रही है पता है कब की, बीसवीं शताब्दी की। सदी, शताब्दी जानते हैं ना, शताब्दी को ही सदी बोलते हैं, तो ये बीसवीं शताब्दी की बात की गई है। देखिए एक से लेकर सौ साल के बीच के समय को पहली शताब्दी कहते हैं। ठीक, सौ से लेकर दो सौ साल के बीच के समय को दूसरी शताब्दी कहते हैं, दो सौ से लेकर तीन सौ साल के बीच के समय को तीसरी शताब्दी कहते हैं। उसी तरह उन्नीस सौ से लेकर बीस सौ साल के बीच के समय को बीसवीं शताब्दी कहते हैं। ठीक, तो ये कब की बात की जा रही है, बीसवीं शताब्दी की, यानी कि उन्नीस सौ से लेकर बीस सौ साल के बीच के समय की बात की जा रही है। इस बीच जो है ना हमारा जो भारत देश का हालात था बहुत ज़्यादा सीरियस था, क्योंकि उस वक्त आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, हमारे भारत देश को स्वतंत्र करना था सभी लोगों को। ठीक है, और हमारे गांधी जी जो है वो आए थे भारत में उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, स्वतंत्रता दिलाने के लिए भारत को, ठीक है। तो उन्नीस सौ से लेकर बीस साल के बीच के समय की बात की जा रही है। भारत के लोग जो हैं वो आज़ादी दिलाने के लिए बहुत ज़्यादा तत्पर थे, बहुत सारे लोगों ने खून बहाए, लड़ाइयाँ लड़ी, ठीक है। तो उस वक्त जो है हमारे मुल्क भारत, भारत देश का जो हालत था बहुत ज़्यादा संगीन था, सीरियस था। तो उस वक्त बोल रहे हैं नज़ीर अहमद कि नज़ीर किसने मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के सर पर दस्तार अमीरी बांध दी है, यानी कि सरदार की पगड़ी बांध दी है, जबकि उसको मालूम होना चाहिए कि हमारा जो मुल्क का हालात है बहुत ज़्यादा संगीन है। तो किसने मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के सर पर सरदार की पगड़ी बांध दी है? क्या उसको मालूम नहीं है कि आज जो हमारा भारत देश है वो बहुत ज़्यादा सीरियस यानी कि संगीन हालात से होकर गुजर रहा है, ठीक। रक्स करते हैं ममूले कसरतों के ज़ोम में, पर समेटे पत्थरों के दरमियान शाहीन है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि देखिए ममूले और शाहीन, ममूला और शाहीन दोनों पक्षी है। शाहीन के पास हुनर है, काबिलियत है, वो बहुत ऊंचाई तक उड़ती है, शाहीन नाम की पक्षी बहुत बुलंदी तक जाती है। लेकिन ममूला जो है ना वो छोटा सा पक्षी है और मतलब उसके अंदर उतनी क्वालिटी नहीं है, ममूला बेकार है। लेकिन फिर भी ममूले के अंदर इतना घमंड है, इतना गुरूर है, गुमान है कि वो आजकल बहुत ज़्यादा क्या कर रहा है, उछल रहा है, कूद रहा है, उसके अंदर इतना घमंड है, ठीक। लेकिन ये जो शाहीन नाम की पक्षी है वो अपना पंख समेटे हुए, पर समेटे हुए एक पत्थर के पास सहमे हुए बैठी हुई है। मतलब इस लाइन के माध्यम से Wahid nazir हम लोग को ये बताना चाह रहे हैं कि आजकल जिन लोगों के पास हुनर है, काबिलियत है, वो उतनी ऊंचाई तक नहीं जा पा रहे हैं, उतनी सफलता को अचीव नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन जो बेकार इंसान है, जिसके पास उतना हुनर नहीं है, काबिलियत नहीं है, वो मतलब ऊंचाई तक चला जा रहा है, ठीक है, और वो अपने आप पर घमंड करने लग रहा है। जिसके पास हुनर काबिलियत कुछ भी नहीं है वो उतना सफलता को अचीव कर ले रहा है, उतना आगे चला जा रहा है। और जिनके पास सही में खरा नॉलेज है, उनके पास काबिलियत है, हुनर है, वो चुपचाप सहमे बैठे हुए हैं, वो आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक। तो इस लाइन के माध्यम से Wahid nazir यही बताने की कोशिश की है, ठीक। आगे बढ़िए। कर रहे हैं तीरगी को नूर से ताबीर सब, आलिमों में जहल वाले बास तज़ीन है। यहाँ पर बोल रहे हैं Wahid nazir कि आजकल लोग जो है ना रियलिटी, सच्चाई को छुपा रहे हैं। रियलिटी में तो चारों तरफ अंधेरा है, लेकिन सब लोग बोल रहे हैं कि नहीं चारों तरफ क्या है, उजाला है। मतलब हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ रियलिटी होती है, सच्चाई होती है, वो अपनी सच्चाई को छुपा ले रहे हैं, ठीक। और इस आलिमों की दुनिया में, यानी कि इस पढ़े लिखे लोगों की दुनिया में जो जाहिल लोग हैं, अब वो धीरे धीरे मशहूर व मकबूल होते जा रहे हैं। इस पढ़े लिखे लोगों की दुनिया में जो जाहिल लोग हैं वो फेमस होते जा रहे हैं, मशहूर व मकबूल होते जा रहे हैं, ठीक है। पुरफतन माहौल में बेशक निज़ामुद्दीन आप गमज़दों के वास्ते मीनार तस्कीन है। यहाँ पर बोल रहे हैं Wahid nazir निज़ामुद्दीन साहब को कि निज़ामुद्दीन साहब आप इस पुरफतन माहौल में, यानी कि इतने ख़राब माहौल में भी आप जो है ना एक मिसाल बन चुके हैं जो गमज़दा लोग हैं, यानी कि जिनको अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा गम मिला है, दर्द मिला है, जो परेशानियों से होकर हमेशा गुजरते आए हैं, उन लोगों के लिए निज़ामुद्दीन साहब आप एक मिसाल हैं, आप एक सुकून का स्तंभ है, यानी कि लोग को, लोग जो है आपको देखकर बहुत ज़्यादा सुकून करते हैं और ये बहुत बड़ी बात है। आप निज़ामुद्दीन साहब सभी लोगों के दिल में अपना एक जगह बना लिए हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। इतने ख़राब माहौल में लोगों के दिल में जगह बना लेना ये बहुत बड़ी बात होती है। तो वही बोल रहे हैं कि इतने ख़राब माहौल में निज़ामुद्दीन साहब आप गमज़दों के लिए, यानी कि जिनके जिन जिनको बहुत ज़्यादा गम मिली है, दर्द मिला है, वो परेशानियों से होकर गुजरे हैं, उनके लिए आप मीनार तस्कीन है, यानी कि सुकून का आप एक मीनार है, सुकून का आप एक स्तंभ, सिंबल हैं, ठीक है। कौम व मिल्लत के लिए है बास सद इफ्तिखार शान उलुल अम्र मिनकुम, क्या निज़ामुद्दीन है। यहाँ पर जो है ना Wahid nazir निज़ामुद्दीन साहब को बोल रहे हैं कि निज़ामुद्दीन साहब एक आप ही हैं जो इस कौम व मिल्लत के लिए, इस कौम के लोगों के लिए फ़िक्र करते हैं। हमेशा आप क्या करते हैं, इस मुल्क के लोग जितने भी लोग हैं सभी लोगों की भलाई सोचते हैं और इसीलिए निज़ामुद्दीन साहब आप इस कौम के लोगों के लिए एक संरक्षक बन चुके हैं, यानी कि प्रोटेक्टर बन चुके हैं, जो हमेशा आप अपने लोगों की रक्षा करेंगे, ठीक, उनकी भावनाओं को समझते हैं। मतलब जितने भी लोग हैं इस कौम के लोग हैं वो आप पर बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, आपको अपना गार्जियन मानते हैं, ये सबसे बड़ी बात है। और इतने ख़राब माहौल में दिल, लोगों के दिलों में इतना बड़ा जगह बना लेना बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। तो जो है ना निज़ामुद्दीन साहब आप इस कौम के लोगों के लिए संरक्षक बन चुके हैं और आप हमेशा लोगों की भलाई करते हैं, उनके आवाज़ों को उठाते हैं और उनके जज्बातों को समझा करते हैं, ठीक, एक आप ही हैं और कोई नहीं है, ठीक। तो ये हो गया आप लोगों का दूसरा क़ता तारीख़ भी कंप्लीट, दोनों चैप्टर हो गया कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड या फिर मुसन्निफ़ से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए और चारों तरफ शेयर कर दीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।